Welcome to my channel. जैसा कि आप देख सकते हैं, हमने सीरीज चला रखी है indian history की। उसमें मैंने आपको दिल्ली सल्तनत करा दिया, पूरा दिल्ली सल्तनत करा दिया। अगर आपको दिल्ली सल्तनत देखना है या उसके क्वेश्चन देखने हैं तो आपको आई बटन पर क्लिक करना होगा। आई बटन पर क्लिक करना होगा, यूट्यूब पे आई बटन आता है ऊपर की साइड, उस पर क्लिक करना होगा और आपको पूरी वीडियो मिल जाएगी। प्लेलिस्ट होगी कंप्लीट दिल्ली सल्तनत के नाम से, उसमें जाकर देखें और उस टॉप उस टॉपिक से कोई भी क्वेश्चन आपका बचेगा नहीं। आज मैं आपको एक वीडियो में मुग़ल साम्राज्य के बारे में कुछ फैक्ट बताने वाला हूँ कि babur ने कौन-कौन से युद्ध लड़े, babur ने कौन सी नीति का यूज़ किया था जब इंडिया में आया था, babur का सेनापति कौन था, और Aurangzeb, hemu, hemu कैसे मरा, hemu ने कौन सा युद्ध लड़ा, hemu किससे हारा था, फिर shahjahan के बारे में, फिर jahagnir के बारे में पढ़ेंगे, फिर shahjahan के बारे में पढ़ेंगे, अकबर के बारे में पढ़ेंगे और Aurangzeb के बारे में पढ़ेंगे और कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट्स जो एग्ज़ाम में एज it is पूछे जाते हैं उनके बारे में पढ़ेंगे मुग़ल साम्राज्य से रिलेटेड। शुरू करते हैं। और एक चीज़, इस वीडियो में मैं आपको फैक्ट कराऊंगा, अगली वीडियो में आपको मैं सारे इस टॉपिक के सारे क्वेश्चन एक ही वीडियो में करा दूंगा। ये वीडियो वन आवर की हो सकती है, आप प्लीज़ वीडियो को पूरा वॉच करना और आपका कोई भी कन्फ्यूज़न हो तो आप वीडियो के नीचे कमेंट कर सकते हैं। किसी भी टाइप का कोई भी आपका कन्फ्यूज़न नहीं होना चाहिए। शुरू करते हैं। मुग़ल साम्राज्य। सबसे पहले मुग़ल साम्राज्य की नींव किसने रखी थी? मुग़ल साम्राज्य की नींव babur ने रखी थी। मुग़ल साम्राज्य कब से कब तक था? मतलब babur का समय, babur का समय कब से कब तक था? 1526 से 1530। जैसा कि मैंने बताया था आपको, पानीपत के प्रथम युद्ध के बाद, पानीपत के प्रथम युद्ध के बाद मुग़ल साम्राज्य स्टार्ट हो जाता है। babur इब्राहिम लोदी को हरा देता है। babur ने इब्राहिम लोदी को हरा दिया। ओके, babur की जीत हो जाती है। अब babur के बारे में जानते हैं। babur का जन्म चौदह सौ तिरासी में हुआ था, तिरासी ईस्वी में। कहाँ हुआ था? फरगना में, फरगना में हुआ था। उनके पिता का नाम क्या था? उमर शेख मिर्जा उनके पिता का नाम था। babur ने कितनी बार आक्रमण किया था? पांच बार आक्रमण किया था। कहाँ पर? भारत पर। प्रथम आक्रमण कब किया था? यानी कि 1519 ईस्वी में।
जो कि यूसुफजाई जाति के खिलाफ किया था। यूसुफजाई जाति के खिलाफ किया था प्रथम युद्ध। कितने में? 1519 ईस्वी में। 1519 ईस्वी में, ये याद रखना आप, 1519 ईस्वी में। अभी तक इस टॉपिक से रिलेटेड कौन कौन से क्वेश्चन पेपर में आ चुके हैं। पानीपत का युद्ध तो बहुत बार पूछा जाता है, ये भी पूछा जाता है किसने जीता था पानीपत का प्रथम युद्ध। ओके, कहाँ से था ये पूछा जाता है babur, ये पूछा जाता है कितनी बार आक्रमण किया, 5 बार। नेक्स्ट चलते हैं आगे। एक क्वेश्चन पूछा जाता है, तोप, तोपों का यूज करने वाला पहला शासक कौन था, mughal शासक कौन था? तो इसका नाम होगा babur. babur लगाना होगा, babur, babur आंसर मारना होगा ऑप्शन में। कौन सी नीति का यूज किया था जब इसने भारत पर आक्रमण किया था पानीपत के? तुगलमा युद्ध नीति, तुगलमा युद्ध नीति। इसके दो निशानेबाज थे, उनका नाम पूछ लेते हैं, उनका नाम क्या था? उनका नाम क्या था? उस्ताद अली और मुस्तफ़ा babur के दो निशानेबाज थे। babur को एक उपाधि धारण की थी, babur ने एक उपाधि धारण की थी कलंदर की, कलंदर की। उसके बाद अब बात करते हैं babur ने कुछ युद्ध लड़े थे। सबसे पहला युद्ध खानवा का युद्ध, पानीपत का युद्ध तो हो गया, उसके बाद खानवा का युद्ध 1527 में किसके साथ लड़ा था? राणा सांगा के साथ, राणा सांगा के साथ। इसमें babur जीत जाता है और इससे babur धार, गा, एक उपाधि धारण करता है गाजी की। किस युद्ध से के बाद गाजी की उपाधि धारण करता है? याद रखना खानवा का युद्ध 1527 राणा सांगा के बीच हुआ था। babur जीत जाता है और गाजी की उपाधि धारण करता है। 1528 में चंदेरी का युद्ध होता है। 1528 में किस किस के बीच में हुआ? babur के बाद, babur के बारे में बात चली तो babur और मेदनी राय, मेदनी, मेदनी राय के बीच में हुआ था। इसमें भी babur जीत जाता है। ओके, नेक्स्ट, नेक्स्ट क्या हुआ? घाघरा का युद्ध 1529 में किस किस के बीच में? babur, babur और नुसरत शाह के बीच में। इसमें भी babur जीत जाता है। मैंने कितने युद्ध बताए babur के? 4 युद्ध बताए। पहला युद्ध 1526, 1526 किस किस के बीच में? इब्राहिम लोदी और babur के बीच में। कौन जीता? babur जीतता है। उस युद्ध से किसकी नींव रखी जाती है? mughal साम्राज्य की। फिर 1527, 1527 में किस किस के बीच में युद्ध होता है? खानवा का युद्ध किस किस के बीच में होता है? राणा सांगा और babur के बीच में। उसमें babur जीतता है। किसकी उपाधि धारण करता है? गाजी की।
ओके, फिर होता है 1528 चंदेरी का युद्ध। चंदेरी का युद्ध किस किस के बीच में होता है? 1528 में चंदेरी का युद्ध मेदिनी राय और babur, उसमें भी babur जीतता है। नेक्स्ट, फिर होता है 1529 घाघरा का युद्ध, वो किस किस के बीच में होता है? घाघरा का युद्ध नुसरत शाह और babur के बीच में, उसमें भी babur जीतता है। सारे युद्ध में babur जीता है इनमें, चारों युद्ध में। babur, babur ने अपनी आत्मकथा लिखी थी, आत्मकथा लिखी थी, ये सबको पता होता है। babur ने बाबरनामा लिखी थी अपनी आत्मकथा। अगर क्वेश्चन में पूछेगा babur, बाबरनामा किसने लिखी थी तो babur हो जाएगा, इसका तो आंसर आराम से लगा देंगे। अब जो क्वेश्चन आता है ये किस भाषा में लिखी थी? तुर्की भाषा में लिखी थी, तुर्की भाषा में। इसका अनुवाद जो है फारसी में किसने किया था? फारसी में किया था अब्दुल रहीम खाने खां ने, अब्दुल रहीम खाने खां, अब्दुल रहीम खाने खां ने किया था फारसी में अनुवाद। किस भाषा में लिखी थी? तुर्की भाषा में। अनुवाद किसने किया था फारसी में? अब्दुल रहीम खाने खां। नेक्स्ट, babur को मुंबईयान नामक पदशैली से भी जाना जाता, पदशैली से भी जाना जाता है। कौन सी शैली से जाना जाता है? मुंबईयान पदशैली से। babur की मृत्यु हो जाती है 1530 में, आगरा में होती है। किसकी मृत्यु? babur की मृत्यु कहाँ होती है? आगरा में। उसके बाद उत्तराधिकारी कौन बनता है? हुमायूं। babur की कब्र कहाँ है? मकबरा मतलब कब्र कहाँ है? काबुल अफगानिस्तान में है। मरता कहाँ है? आगरा में। दफनाया कहाँ जाता है? काबुल अफगानिस्तान। शासनकाल बता दिया था मैंने 1526 से 1530। अब शुरू होती है कहानी हुमायूं की। हुमायूं की कब से शुरू होती है? 1530 से 1556 ईस्वी तक हुमायूं का शासनकाल चलता है। शुरू करते हैं। babur के मरने के बाद हुमायूं गद्दी पर बैठ रहा है 1503 में। हुमायूं एक दिल्ली नगर में, दिल्ली, दिल्ली में एक नगर की स्थापना करता है। नाम क्या था? दीन, दीन पनाह, दीन पनाह 1533 में, 1533 ईस्वी में दिल्ली में एक नगर की स्थापना करता है दीन पनाह। फिर चौसा का युद्ध कब हुआ? 1539 में। चौसा का युद्ध 1539 में हुआ। किस किस के बीच? शेरशाह सूरी और हुमायूं के बीच। शेरशाह सूरी और हुमायूं के बीच कौन जीत जाता है? शेरशाह सूरी। फिर क्या होता है? हुमायूं जो, फिर युद्ध होता है अगला युद्ध बेलगांव का युद्ध। इसे बेलगांव का युद्ध भी कहते हैं और कन्नौज का युद्ध भी कहते हैं। बेलगांव का युद्ध, कन्नौज का युद्ध 1540 में हुआ। इसमें यह भी हुमायूं और शेरशाह सूरी के बीच में होता है। इसमें भी हुमायूं हार जाता है और भारत छोड़कर चला जाता है।
फिर हुमायूं जो है 1555 में, 1555 ईस्वी में दिल्ली गद्दी पर दोबारा बैठता है और उसकी मृत्यु हो जाती है शेर मंडल, शेर मंडल पुस्तकालय था शेर मंडल, उससे गिरकर उसकी मृत्यु हो जाती है। क्वेश्चन पूछता है कि हुमायूं की मृत्यु किस स्थल पर हुई थी, उसका नाम बताओ। लाइब्रेरी थी, उसका नाम था शेरमंडल, शेरमंडल। ज्योतिष में विश्वास रखने वाला शासक था ये हुमायूं। सफ़ेद रंग के कपड़े सोमवार को पहनता था, सफ़ेद रंग के वस्त्र, और काले रंग के शनिवार को, और पीले वस्त्र, सॉरी काले वस्त्र शनिवार को और पीले वस्त्र रविवार को पहनता था। ठीक है, ओके। 1556 में हुमायूं की मृत्यु हो जाती है। 1556 में, 1556 में दीन पना ये बता दिया मैंने आपको, सीढ़ी से गिरकर मृत्यु हो जाती है। अब बात करते हैं अकबर के बारे में। सबसे शासी शासक जो था, सबसे अच्छा राजा जो माना जाता है सारों में, वो अकबर माना जाता है। इसने बहुत अच्छे अच्छे काम किए थे। कार्यकाल 1556 से 1665 ईस्वी तक। कहाँ जन्म हुआ था? अमरकोट, राणा वीरसाल के महल में, राणा वीरसाल के महल में 1542 में हुआ था। 1542 में, 1542 में जब हुमायूं भाग रहा था इधर उधर, तब इनका जन्म होता है 1542 में, अमरकोट राणा वीरसल में। अकबर के संरक्षक का नाम क्या था? पूछता है अकबर के संरक्षक का नाम क्या था। जब अकबर गद्दी पर बैठता है 13 साल की उम्र में, पूछता है उस टाइम किसने उसका, मतलब किसने उसके राज्य को संभाला था, तो बैरम खां, बैरम खां आता है आंसर उसका, बैरम खां। राज्य अभिषेक 13 साल की वर्ष में राज्य अभिषेक हो जाता है। कौन से उसमें होता है? कालानौर में, कालानौर, कलारो में, कलानौर में। ओके। अकबर अनपढ़ था, अकबर जो है अनपढ़, अनपढ़ राजा था, अनपढ़, अनपढ़ राजा, इलिटरेट पर्सन था। अकबर ने बैरम खां को खाने खां की उपाधि दी थी। खाने खां की उपाधि किसे दी थी? बैरम खां को किसने दी थी? अकबर ने दी थी 1556 से 1560 ईस्वी के बीच में। अकबर का संरक्षक कौन रहता है? बैरम खां। पानी, पानीपत का दूसरा युद्ध किस किस के बीच में हुआ? अकबर और, अकबर और hemu के बीच में, अकबर और hemu के बीच में होता है 5 नवंबर 1556। पानीपत का दूसरा युद्ध अकबर और hemu के बीच में होता है। hemu, hemu का, hemu सूरशाह, यानी कि hemu जो क्वेश्चन पेपर में आजकल पूछता है, hemu किस किस राजवंश या किस किस शासक का शासक था, मतलब किस डायनेस्टी का रूलर था, शासक था, पूछ तो आप लगाएंगे शेरशाह सूरी, शेरशाह सूरी, शेरशाह सूरी। प्रधानमंत्री थे उनके आदिल शाह, आदिल शाह। उन्हें उपाधि धारण की थी, उन्होंने उपाधि दी थी विक्रमादित्य की। hemu को कौन सी? आदिल शाह ने hemu को विक्रमादित्य की उपाधि दी थी। आदिल शाह किसने दी थी विक्रमादित्य की उपाधि? hemu ने दी थी, नहीं सॉरी, hemu को दी थी किसने? आदिल शाह ने। hemu को दी थी आदिल शाह ने विक्रमादित्य की उपाधि। hemu को 24 युद्धों में से 22 युद्ध जीतने का श्रेय सबसे ज्यादा, यानी कि 24 में से 22 युद्ध जीते थे hemu ने। अकबर ने गुजरात विजय की स्मृति में अपनी राजधानी फतेहपुर सीकरी, यानी कि जब उसने गुजरात को जीता था तो उसने उसकी याद में फतेहपुर सीकरी शहर की फतेहपुर सीकरी शहर में बुलंद बुलंद दरवाजा बनवाया था, बुलंद दरवाजा। गुजर और क्या, और सबसे तेज गुजरात विजय को रिमित के ने स्मिथ ने सबसे बड़ा आक्रमण कहा था। किसने कहा था सबसे बड़ा आक्रमण गुजरात की विजय का? स्मिथ ने कहा था सबसे बड़ा आक्रमण। हल्दी घाटी का युद्ध, हल्दी घाटी का युद्ध हुआ पंद्रह सौ छिहत्तर में हुआ। किस किस के बीच? अकबर और महाराणा प्रताप के बीच में। अकबर और महाराणा प्रताप के बीच में हल्दी घाटी का युद्ध हुआ था, अकबर और महाराणा प्रताप, पंद्रह सौ छिहत्तर। फिर आते हैं अकबर ने दास प्रथा, दास प्रथा को कब, दास प्रथा दो चीज समाप्त की पंद्रह सौ छप्पन में दास प्रथा को समाप्त, वो सॉरी पंद्रह सौ बासठ में दास प्रथा को समाप्त किया। अब पंद्रह सौ चौसठ में जजिया कर को समाप्त किया। कब? पंद्रह सौ बासठ को क्या किया? दास प्रथा। पंद्रह सौ चौसठ जजिया कर को समाप्त कर दिया। इसने एक लाइब्रेरी यानी इसने एक धर्म चलाया, धर्म चलाया दीन इलाही, दीन इलाही, दीन इलाही किस कब चलाया था? ये डेट पूछता है, ये ईयर पूछता है, कब चलाया था? पंद्रह सौ बासठ में, पंद्रह सौ बासठ में। हिंदू राजा जिसने दीन इलाही करने वाला एकमात्र शासक था जिसने दीन इलाही को अपनाया था, वो था बीरबल, बीरबल। आंसर हो जाएगा बीरबल। अकबर ने पंद्रह सौ पिछहत्तर में इबादत खाने की स्थापना की थी। पंद्रह सौ पिछहत्तर में, पंद्रह सौ पिछहत्तर में इबादत खाने की स्थापना की थी, जो कि फतेहपुर सीकरी में है। क्या उद्देश्य था उसका? जो धार्मिक विवाद थे उन्हें उनका निपटारा करना, जो धार्मिक विवाद थे उनका निपटारा करना। इबादत खाने में क्या होता था? जो धार्मिक विवाद थे उनसे निपटने के लिए अकबर ने पंद्रह सौ पिछहत्तर में इबादत खाने की स्थापना की।
अकबर पर पूछता है, अकबर पर सबसे ज़्यादा प्रभाव किस धर्म का पड़ा? हिंदू धर्म का पड़ा, हिंदू धर्म। पंद्रह सौ तिरासी ईस्वी में इलाही सावत चलाया किसने? अकबर ने इलाही सावत चलाया था। ये इतना इंपॉर्टेंट नहीं है, ये इतना इंपॉर्टेंट नहीं है ये वाला पॉइंट। अकबरनामा, अकबरनामा आइन अकबरी और अकबरनामा किसने लिखी थी? अबुल फजल ने। ये क्वेश्चन बहुत आता है। अकबरनामा और आइन अकबरी किसने लिखी थी? अबुल फजल ने लिखी थी। किसकी, किसकी बायोग्राफी थी ये? ये थी अकबर की। अकबर ने टोडरमल, टोडरमल को राज स्वामित, स्वामित, स्वामंत्री बनाया था। किसको बनाया था? राज स्वामित्र, स्वामी मंत्री टोडरमल को बनाया था, जो कि भूमि सुधार संबंधित सुधारों के लिए काम करता था, काम करना था उसका मतलब उस भूमि सुधार जितने भी डिस्प्यूट होते थे उससे रिलेटेड, भूमि से रिलेटेड, लैंड से रिलेटेड, उनको निपटारा टोडरमल का, टोडरमल के अंडर आ गया था। टोडरमल अकबर के दरबार में आने से पहले शेरशाह सूरी के दरबार में रहता। टोडरमल जो है, क्वेश्चन आएगा, टोडरमल जो है अकबर के दरबार में आने से पहले किस दरबार में रहता था? तो आंसर किस दरबार में रहता था ऐसे आ जाएगा, या फिर किस डायनेस्टी में था, रह, रहता था, तो शेरशाह सूरी डायनेस्टी में। ओके, क्वेश्चन आता है इनमें से कौन सा अकबर का नवरत्न नहीं है या फिर है? सबसे पहले राजा मानसिंह, राजा मानसिंह, तानसेन, बीरबल, अबुल फजल, टोडरमल, मुल्ला दी प्याजा, हकीम हुकाम, हकीम हुकाम, फैजी और अब्दुल रहीम खाने खान। ये नौ थे जो नवरत्न में आते थे, नवरत्न थे, इन्हें याद रख लेना एक बार। तानसेन का क्वेश्चन बहुत बार आता है, तानसेन का जन्म कहाँ हुआ था? ग्वालियर में हुआ था, ग्वालियर, ग्वालियर में। बचपन का नाम रामतनु पांडे, बचपन का नाम क्या था इनका? रामतनु पांडे। ध्रुपद, ध्रुपद गायन शैली का विकास करने का श्रेय किसे जाता है? तानसेन को जाता है। कहाँ पैदा हुए? ग्वालियर में। इनके बचपन का नाम रामतनु पांडे। कौन सी शैली का विकास किया इन्होंने? ध्रुपद ध्रुपद, ध्रुपद गायन शैली का। ओके, तानसेन की कुछ कीर्तियां हैं, मियाँ की मल्हार, मियाँ दी टोडी और मियाँ सारंग। मतलब ये याद रखना जितने भी मियाँ आएंगे वो सारे तानसेन के मियाँ होंगे, ऐसे याद रख लेना। मियाँ दी टोडी, मियाँ सारंग, मियाँ दी मल्हार, ये सारे किसने, किसकी कीर्तियाँ थी? तानसेन की। तानसेन को कंठभरण वर्णलिपि विकास की उपाधि मिली थी, वर्ण वाणी विलास की उपाधि मिली थी, कंठभरण वाणी विलास की उपाधि मिली थी। ओके, ये इतना इंपॉर्टेंट नहीं था वैसे। हकीम हुक्काम, हकीम हुक्काम अकबर के रसोई का प्रधान था। रसोई का प्रधान कौन था? हकीम हुकाम। बैरम खां का पुत्र कौन था? अब्दुल रहीम खान खाना एक कवि थे और बैरम खान का पुत्र था। अब्दुल रहीम खान खां किसका? बैरम खान का पुत्र था और कवि भी था, एक कवि। और क्वेश्चन में आता है बैर अब्दुल रहीम खान खाना आर्टिस्ट थे, कवि थे, या मतलब कवि थे या फिर एक्टर थे, ऐसे कुछ ऑप्शन आ जाएंगे तो आपको कवि लगाना है, पोएट लगाना है। जहांगीर क्वेश्चन आएगा, जहांगीर पर सबसे ज़्यादा प्रभाव किसका पड़ा था? अब्दुल रहीम खाने खाना का पड़ा था। ओके। तुलसीदास, तुलसीदास किसके समकालीन थे? किस राजा के समकालीन थे? ये क्वेश्चन आता है किसके समकालीन थे? अकबर और महाराणा प्रताप के समकालीन थे। अकबर और महाराणा प्रताप के। तुलसीदास किसके? अकबर और महाराणा प्रताप। अकबर जैन गुरु हरिविजय का बहुत सम्मान करता था। ये तो कुछ इसे याद मत रखना। भित्ति चित्र पहली बार अकबर के समय में शुरू हुए थे। भित्ति, अब पूछेगा भित्ति चित्र सबसे पहले किसके शासनकाल में शुरू हुए थे? अकबर के समय में शुरू हुए थे। सबसे अच्छा चित्रकार कौन था अकबर के समय में? वशावन। वशावन सबसे अच्छा चित्रकार था अकबर के समय में। महाराणा संग महाराणा प्रताप ने अकबर की अधीनता कभी स्वीकार नहीं की। महाराणा प्रताप ने अकबर की अधीनता कभी स्वीकार नहीं की। अकबर ने अपनी राजधानी फतेहपुर सीकरी कब बनाई थी? फतेहपुर सीकरी कब बनाई? 1571 में। 1571 में अपनी राजधानी बनाई थी, 1571 में। अकबर ने रसियों को आगरा तक, सॉरी, अकबर ने ईसाइयों को आगरा तक, आगरा तथा लाहौर से गिरजाघर बनाने की अनुमति दी। अकबर ने ईसाइयों को आगरा तथा लाहौर से गिरजाघर बनाने की अनुमति दी थी। किसने दी थी अनुमति? अकबर ने दी थी गिरजाघर बनाने की। कहाँ से? आगरा से लाहौर तक। बीरबल की उपाधि किसे मिली थी, किसने दी थी? और राजा की उपाधि बीरबल, बीर, सॉरी, कविराज की उपाधि राजा, कविराज और राजा की उपाधि किसने किसे दी थी? अकबर ने बीरबल को दी थी। बीरबल की मृत्यु कब हुई थी? बीरबल की मृत्यु यूस, यूसुफ जाइयो के विरोध दबाते हुए हो गई थी।
बीरबल का वास्तविक नाम क्या था? महेश दास। ये क्वेश्चन बहुत आता है, बीरबल का वास्तविक नाम क्या था? महेश दास। याद रखना है, महेश दास नाम था बीरबल का वास्तविक नाम। अकबर की मृत्यु हो जाती है पंद्रह सौ सॉरी सोलह सौ पाँच ईस्वी में हो जाती है। कहाँ इसका मकबरा है? सिकंदरा आगरा में, सिकंदरा आगरा में। ओके, अकबर के बारे में कंप्लीट हो गया। अब आते हैं जहांगीर के बारे में। मैं आपको एक ट्रिक भी बताऊंगा एंड में, इन्हें कैसे याद रखना है, जो मेजर रूलर, रूलर थे, मतलब जो मेजर शासक थे, उन्हें कैसे याद रखना है। जहांगीर, जहांगीर कब से शुरू होता है शासनकाल? पन सोलह, सोलह सौ पाँच से सोलह सौ सत्ताईस ईस्वी तक चलता है। जहांगीर का वास्तविक नाम सलीम। खुर्रम और सलीम के नाम में हम हमेशा कंफ्यूज रहते हैं। अब याद रखना, सलीम नाम जो था जहांगीर का था, खुर्रम जो था वो shahjahan का था, खुर्रम जो था shahjahan का था। अकबर सलीम को क्या कहते थे? शेखो बाबा, शेखो बाबा कहते थे अकबर सलीम को। जहांगीर के गुरु का नाम क्या था? बताया था पिछले, अभी अकबर का जब बारे में पढ़ रहे थे उसमें बताया था सबसे ज़्यादा प्रभाव किसका पड़ा था, तो जिसका प्रभाव पड़ा होगा उसे गुरु बनाया होगा जहांगीर ने। तो सिंपल सी बात है, अब्दुल रहीम खान खाना। जहांगीर पंद्रह सौ पंद्रह सौ सोलह सौ पाँच में गद्दी पर बैठता है। न्याय की जंजीर आगरा किले में किसने लगवाई थी? न्याय की जंजीर किसने लगवाई थी? क्वेश्चन आता है, न्याय की जंजीर किसने लगवाई थी? जहांगीर ने लगवाई थी न्याय की जंजीर। कहाँ? आगरा में। साठ घंटियां थी इसमें, साठ घंटियां। न्याय की जंजीर में कितनी घंटियां थी? साठ घंटियां थी। क्वेश्चन आता है तगमा कर, तगमा कर किससे संबंधित है? सबसे पहले इस पर प्रतिबंध किसने लगवाया? तगमा कर पे प्रतिबंध किसने लगवाया था? जहांगीर ने लगवाया था। जमा, जम, जमा, सॉरी, जमान बेग को महावत सखावत, महावत खां की उपाधि किसने दी? जहांगीर ने दी थी। जहांगीर के सबसे बड़े पुत्र खुसरो था। जहांगीर का सबसे बड़ा पुत्र कौन था? खुसरो था। खुसरो सबसे बड़ा पुत्र कौन था? खुसरो था। जहांगीर का सबसे बड़ा पुत्र खुसरो। खुसरो ने सोलह सौ पाँच में जहांगीर के विरुद्ध विरुद्ध विरोध कर देता है, विरोध कर देता है और खुसरो की हत्या shahjahan ने करवा, shahjahan जो है खुसरो की हत्या करवा देता है। गोरिल्ला युद्ध पद्धति की शुरुआत मलिक अंबर ने की थी। गोरिल्ला पूछेगा, गोरिल्ला युद्ध पद्धति की शुरुआत किसने की थी? मलिक अंबर ने की थी। मलिक अंबर ने की थी, जो कि अहमदनगर का वजीर था। अहमदनगर का वजीर था कौन? मलिक अंबर। मलिक अंबर कहाँ का वजीर था? अहमदनगर का वजीर था। गोरिल्ला युद्ध पद्धति की शुरुआत मलिक अंबर ने की थी।
नूरजहां मिर्जा गायब गायस बेग की पुत्री थी, गायस गयास बेस की पुत्री थी नूरजहां मिर्जा। नूरजहां का वास्तविक नाम मेहरुनिसा, मेहरुनिसा। कंफ्यूजन होता है मेहरुनिसा और आगे जो पढ़ेंगे हम उसके बारे में, shahjahan के बारे में, उनकी वाइफ के बारे में, तो वहाँ कंफ्यूजन होता है। तो याद रखना नूरजहां का नाम मेहरुनिसा था। वह एक विधवा थी जिसने जो है ग्यारह सोलह सौ ग्यारह में सोलह सोलह सौ ग्यारह में शादी कर लेता है जहांगीर से। उनके पुत्र का नाम होता, उनके उन्हें क्या उपाधि मिलती है, उनके पिता को क्या उपाधि दी जाती है? अहमदुद्दौला, अहमदुद्दौला। जहांगीर के पांच पुत्र थे। जहांगीर के कितने पुत्र थे? पांच पुत्र थे। क्वेश्चन आता है किसके काल में चित्रकला चरम पर पहुंची? आंसर होगा जहांगीर, जहांगीर के शासनकाल में, जहांगीर के शासनकाल में चित्रकला चरम पर पहुंची थी। ओके, जहांगीर के कुछ मुख्य प्रमुख चित्रकार मंसूर, अब्दुल हसन, विशनदास, मनोहर, अकारिजा, अकारिजा, अकारिजा। कश्मीर का शालीमार बाग किसने, कश्मीर का याद रखना, कश्मीर का शालीमार बाग किसने बनवाया था? जहांगीर ने। कश्मीर का शालीमार बाग किसने बनवाया था? जहांगीर ने। ये सारे क्वेश्चन हर एग्जाम में पूछे जाते हैं, इन्हें थोड़ा ध्यान से वीडियो को तीन चार बार देखना जिससे आपके माइंड में सेव हो जाए। जहांगीर की मृत्यु सोलह सौ सत्ताईस ईस्वी में हो जाती है। जहांगीर और अतमदुल्ला का मकबरा किसने बनवाया था? नूरजहां ने, नूरजहां ने बनवाया था, नूरजहां ने बनवाया था। shahjahan नूरजहां को दो लाख की पेंशन देता था, वार्षिक पेंशन देता था shahjahan. अब आते हैं, ओ सॉरी, जहां shahjahan, ओके। अब आते हैं जहांगीर, जहांगीर पर। जहांगीर का शासनकाल सोलह सौ अट्ठाईस से सोलह सौ अट्ठाईस से सोलह सौ अट्ठावन तक चलता है। सोलह सौ अट्ठाईस में गद्दी पर बैठता है। वास्तविक नाम खुर्रम था, शहजादा खुर्रम। shahjahan का नाम वास्तविक नाम खुर्रम था। ओके, इनका विवाह किससे होता है? किससे होता है इनका विवाह? अर्जुमंद बानो बेगम से होता है, जिनका नाम, जिन्होंने, जिनके नाम पर इन्होंने क्या बनवाया था? जिनको मुमताज महल के नाम से जाना जाता है। मुमताज महल के नाम से किसे जाना जाता है? उधर क्या था? मेहरुनिसा। मेहरुनिसा को नूरजहां के नाम से जाना जाता था। यहाँ अरमु अर्जुमंद बानो बेगम, इनका नाम क्या था? वास्तविक नाम किस नाम से जाना था? सॉरी, मुमताज महल के नाम से जाना जाता। मुमताज, मुमताज महल।
मुमताज महल किसकी पुत्री थी? आश, आसिफ खां की, आसिफ, आसफ खां की, आसफ खां की पुत्री थी। shahjahan ने मेवात खां को खाने खां की उपाधि दी थी। shahjahan ने किसे उपाधि दी थी? खाने खां की, मेवात खां को, मेवात खां को। ये क्वेश्चन आता है बहुत इंपॉर्टेंट। गुरु हरिगोविंद से, गुरु गोविंद के छठवें, छठवें जो छठवें गुरु थे, छठवें गुरु थे, उनके साथ किसका संघर्ष हुआ था? shahjahan का हुआ था गुरु हरगोविंद से, हरगोविंद से। shahjahan ने Aurangzeb को दक्षिण का सूबेदार नियुक्त किया और दक्षिण में राजधानी औरंगाबाद को बनाया। दक्षिण में कौन सी क्या राजधानी बनाई थी shahjahan ने? औरंगाबाद। दक्षिण में सूबेदार किसे नियुक्त किया था shahjahan ने? Aurangzeb को, Aurangzeb को। shahjahan को कोहिनूर हीरा मीर जुमला ने भेंट दिया था। कोहिनूर हीरा shahjahan को किसने भेंट दिया था? मीर जुमाला, जुमाला, जुमला, जुमला ने, जुमला, ओके सॉरी, मीर जुमला ने भेंट दिया था shahjahan को कोहिनूर हीरा। कोहिनूर हीरा किस खान, कहाँ की खान से निकला था? गोलकुंडा की खान से, गोलकुंडा की खान से। mughal, mughal काल में गोलकुंड, गोलकुंडा, गोलकुंडा जो है सबसे बड़ा हीरे का केंद्र था। सबसे बड़ा हीरे का केंद्र कौन था? गोलकुंडा था mughal साम्राज्य में के टाइम। shahjahan के चार पुत्र थे, जिनमें दारा शिकोह सबसे ज्यादा दयालु, दारा शिकोह सबसे ज्यादा दयालु कौन था? दारा शिकोह। दारा शिकोह को अपना उत्तराधिकारी घोषित कर देता है shahjahan. बाद में क्या होता है, इसको कौन मार देता है? Aurangzeb मार देता है और शासन को हड़प लेता है और गद्दी पर बैठता है और शासन करता है। shahjahan के मयूर सिंहा-, मयूर सिंहासन का निर्माण बेबदाल खान ने किया था। बेबदाल खान ने किया था। तख्ते ताज कहते थे, तख्ते, तख्ते ताउस, ताउस कहते थे, तख्ते ताउस कहते थे, ताउस, ताउस। दिल्ली की जामा मस्जिद किसने बनवाई? shahjahan ने। दिल्ली की जामा मस्जिद shahjahan ने बनवाई। वास्तुकला का स्वर्ण युग किसे कहा जाता है, किसके काल को कहा जाता है? shahjahan को। मूर्ति वाला jahagnir और वास्तुकला वाला स्वर्णकाल shahjahan को। सजदा पैबो, सजदा और पैबोज, सजदा और पैबोज दिल्ली सल्तनत में स्टार्ट हुई थी। कौन खत्म समाप्त करता है इसको? shahjahan समाप्त करता है। दारा शिकोह ने पुराणों को, पुराणों का फारसी में अनुवाद किया था। दारा शिकोह ने पुराणों का, पुराणों का, पुराणों का पूछता है दारा शिकोह ने क्या ये पूछेगा पुराणों का फारसी में अनुवाद किसने किया था? ऑप्शन दे देगा दारा शिकोह, तो ऑप्शन में माना है तो आपको दारा शिकोह।
भारत का भारत का फारसी में अनुवाद, ओ सॉरी, महाभारत का पारसी में अनुवाद किसने किया था? बदायूं ने किया था, बदायूं ने, बदायूं में। क्या नाम था? रजमनामा, रजब सॉरी रजमनामा, रजमनामा, रजमनामा के नाम से फारसी में अनुवाद किया था महाभारत का बदायूं ने। ताजमहल की रूपरेखा उस्ताद अहमद लाहौरी ने तैयार की थी। किसने तैयार की थी? उस्ताद अहमद लाहौरी और ईशा खां की देखरेख में बनाया गया था। उस्ताद अहमद लाहौरी और ईशा खां की देखरेख में बनाया गया था। सोलह सौ अट्ठावन में उत्तराधिकारी का युद्ध बहादुरपुर में हुआ, बहादुरपुर में हुआ और सोलह सौ उनसठ में दारा शिकोह और Aurangzeb के बीच अंतिम लड़ाई हुई, जिसमें Aurangzeb जीत जाता है। किसमें जीत जाता है? कि जीत जाता है सोलह सौ उनसठ में, और Aurangzeb जीत जाता है और शासक बनता है। दारा शिकोह को इस्लाम धर्म की अवहेलना करने के कारण मृत्युदंड, मृत्युदंड क्यों मिलती है? इसने इस्लाम धर्म की अवहेलना कर देता है। Aurangzeb ने शासक को कैद करके, Aurangzeb ने शासक वो सॉरी shahjahan को कैद करके आगरा किले में रखा। पूछता है Aurangzeb ने shahjahan को किस किले में कैद करके रखा था? आगरा के किले में, जहां सोलह सौ छियासठ में, सोलह सौ छियासठ में shahjahan की मृत्यु हो जाती है। यहाँ से शासनकाल स्टार्ट होता है। शासनकाल तो पहले स्टार्ट होता है Aurangzeb का, पर मृत्यु होती है shahjahan की सोलह सौ छियासठ में। अब आते हैं Aurangzeb के बारे में। Aurangzeb, Aurangzeb सोलह सौ अट्ठावन से सत्रह सौ सात ईस्वी तक कार्यकाल चलता है। Aurangzeb दिल्ली की गद्दी पर बैठता है। किस कब बैठता है? जब दारा शिकोह मर जाता है उसके बाद में Aurangzeb दिल्ली की गद्दी पर बैठता है सोलह सौ उनसठ में। किसका पुत्र था? यानी किसका पुत्र था? मुमताज का पुत्र था, मुमताज महल का पुत्र था दारा शिकोह, वो सॉरी Aurangzeb किसका पुत्र था? मुमताज महल का पुत्र था। Aurangzeb का प्रथम युद्ध किसके विरुद्ध हुआ था और कहाँ हुआ था? प्रथम युद्ध ओरछा में हुआ था, जुझार सिंह के विरुद्ध, जुझार, जुझार सिंह के विरुद्ध ओरछा में। सोलह सौ अड़सठ में हिंदू, हिंदू त्योहारों पर रोक लगा देता है कौन? Aurangzeb. सोलह सौ छियासठ में Aurangzeb जो है हिंदू त्योहारों पर रोक लगा देता है। पुरंदर की संधि किस किस के बीच में होती है? पुरंदर की, पुरंदर की संधि पहली बार हुई कब? सबसे पहले क्वेश्चन आया हुई कब? सोलह सौ पैंसठ में। पुरंदर की संधि सोलह सौ पैंसठ में शिवाजी और महाराणा जयसिंह के बीच हुई थी। इस संधि के अनुसार, इस संधि के अनुसार शिवाजी को Aurangzeb के सामने पेश होना था, यानी कि इस संधि के अनुसार शिवाजी को Aurangzeb के सामने पेश होना था। शिवाजी को कैद करके जयपुर भवन में रखा गया। यहाँ से शिवाजी गुप्त रूप से फरार हो गए। कौन से भवन में रखा गया था शिव-, शिवाजी को? जयपुर भवन में। यहाँ से वे फरार हो जाते हैं। और क्वेश्चन आता है जिंदा पीर किसे कहा गया है? Aurangzeb को जिंदा पीर कहा गया है, Aurangzeb को।
Aurangzeb के विरुद्ध विरुद्ध प्रथम जाट विद्रोह नेता का नेतृत्व किसने किया था? जाट नेता थे, किसने जाट विद्रोह का नेतृत्व किया था? गोकुल, गोकुल जाट नेता थे गोकुल, उन्होंने किया था सोलह सौ उनहत्तर में, सोलह सौ उनहत्तर में। Aurangzeb मथुरा का जाट विद्रोह था ये, मथुरा का जाट विद्रोह, गोकुल जी इसके लीडर थे। और कब हुआ था? सोलह सौ उनहत्तर में, सोलह सौ उनहत्तर में। फिर दोबारा से जो है Aurangzeb जजिया कर को स्टार्ट कर देता है। जजिया कर को दोबारा स्टार्ट करने वाला मुगल साम्राज्य का शासक कौन था? Aurangzeb. Aurangzeb के दरबार में हिंदू मनसबदार सर्व सर्वाधिक थे। कौन सबसे ज्यादा थे? हिंदू मनसबदार। कितना, कितना वो लेता था कर ये? तैंतीस परसेंट, तैंतीस परसेंट कर लेता था, तैंतीस परसेंट। बनारस के विश्व, विश्वा, सॉरी, बनारस के विश्वनाथ मंदिर और मथुरा के केशवराय मंदिर को Aurangzeb ने तुड़वाया। कब तुड़वाया था और किस किस मंदिर को तुड़वाया था ये याद रखना। विश्वनाथ, विश्वनाथ मंदिर और मथुरा के केशवराय मंदिर को किसने तुड़वाया था? Aurangzeb ने सोलह सौ उनहत्तर में तुड़वाया था। किसने तुड़वाया था? Aurangzeb ने सोलह सौ उनहत्तर में। ओके, इस्लाम धर्म स्वीकार न करने के कारण सिखों के नौवें गुरु तेग बहादुर की हत्या Aurangzeb ने करवा दी थी। क्वेश्चन आए, क्वेश्चन आता है कि किस Aurangzeb ने किस गुरु की हत्या करवा दी थी, उनका नाम बताओ और कौन से नंबर के गुरु थे। सिख गुरु के कौन से नंबर के गुरु थे? नौवें गुरु के, नौवें नंबर के गुरु थे। कौन थे? नाम क्या था? तेग बहादुर। क्योंकि इन्होंने मुस्लिम धर्म को स्वीकार नहीं किया था, इस वजह से Aurangzeb इनको मरवा देता है, इनकी मृत्यु कर देता है, यानी कि मार देता है। भरतपुर राजवंश की स्थापना चूड़ामल ने की थी। चूड़ामल ने। भरतपुर क्वेश्चन डायरेक्ट आएगा, भरतपुर राजवंश की स्थापना किसने की थी? आपको क्या लगाना है आंसर? चूड़ामल। Aurangzeb की मृत्यु हो जाती है, कहाँ होती है? अहमदनगर में, अहमदनगर में, अहमदनगर में, अहमदनगर में, अहमदनगर में। ये पूरा मुगल साम्राज्य के बारे में था और कल हम इसके, इससे रिलेटेड क्वेश्चन करेंगे और छोटी सी जानकारी होगी इसके बारे में, वो मैं आपको एक छोटी सी वीडियो में प्रोवाइड करवा दूंगा, दस या पाँच मिनट की वीडियो में। ओके, उसके बाद आपको कम से कम ढाई सौ क्वेश्चन कराऊंगा, ढाई सौ नहीं सौ क्वेश्चन कराऊंगा जो मोस्ट इंपॉर्टेंट होंगे इस टॉपिक से रिलेटेड, और आपका मुगल साम्राज्य कंप्लीट हो जाएगा। फिर उसके बाद हम मॉडर्न हिस्ट्री पर आएंगे, मॉडर्न हिस्ट्री के, के बारे में कराऊंगा पूरा, हद से छः सात वीडियो में मॉडर्न हिस्ट्री कंप्लीट कर दूंगा पूरी, और उसके क्वेश्चन भी करा दूंगा। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लग रही है तो आपको चैनल को लाइक ज़रूर करना है और सब्सक्राइब भी करना है, जिससे हमें मोटिवेशन मिले आगे के लिए वीडियो बनाने के लिए।
और हमारे चैनल को लाइक करना, सब्सक्राइब करना, सब्सक्राइब जरूर करना और शेयर जरूर करना, ये दोनों काम आपको जरूर करने। और वीडियो को पूरा देखना, वीडियो को दो तीन बार देखोगे तो आपके दिमाग में इस चीज़ बैठ जाएंगी, ठीक है। और thank you for watching this video, और like and share comment my channel. Thank you.